Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग death of a partner का एक एग्जाम्पल ट्राई करेंगे जो कि हमारे t s grewal का है। एग्जाम्पल नंबर 19 है ये, जो मुझसे पूछा है प्रकाश ने, और मुझे लगा कि ये इस पर वीडियो बननी चाहिए ताकि आप सबके डाउट भी इस पर क्लियर हो सके, क्योंकि लैंग्वेज ऐसी यूज करी जाती है जिसमें हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो गाइस ये क्वेश्चन आपको t s grewal example number 19 मिल जाएगा बहुत आसानी से, जिसमें सीता, रीता, गीता गिवन है, ठीक है, तीन पार्टनर है, उनका शेयर गिवन है 4 3 1 से। एंड इसमें ये कहा जाता है कि हर share of goodwill was to be valued. अगर कोई पार्टनर की डेथ होती है तो उसका शेयर कैसे वैल्यू किया जाएगा, was to be valued at 50% of net profit credited to that partner's capital account. उसके अकाउंट में जितना प्रॉफिट गया है उसका हमें 50% गुडविल उसकी वैल्यू करनी है। During the last 3 year completed before the death. और जो प्रॉफिट लेना है वो कौन सा लेना है, पिछले 3 कंप्लीटेड सालों का, ठीक है। सीता की डेथ होती है 28 फरवरी 2021 में, और उसके बाद हमें प्रॉफिट गिवन है 2016, 17, 18, 19, 20, जिसमें हमें डेट मेंशन नहीं है कि हमारा ईयर एंड भाई 31 मार्च को हो रहा है या फिर 31 दिसंबर को हो रहा है। खैर जब भी हो रहा है हमें पता है कि 2020 का अगर प्रॉफिट है 31 मार्च मानो या दिसंबर मानो, ये कंप्लीटेड है, क्योंकि डेथ तो इसकी हुई है कब, 28 फरवरी 2021। तो अभी ये वाला साल तो कंप्लीट नहीं हुआ, लेकिन 20 वाला तो कंप्लीट हो चुका है। तो हम एक 18 का, 19 का, 20 का, 3 सालों का प्रॉफिट लेते हैं सबसे पहले। तो तीनों का प्रॉफिट यानी कि लास्ट 3 ईयर का प्रॉफिट कितना होगा मिला के, 1,05,000 प्लस 30,000 प्लस 84,000। तो पहले तो इन्होंने बोला कि 3 सालों का प्रॉफिट लो, तो हमने 3 सालों का प्रॉफिट ले लिया 2,19,000, ठीक है। उसके बाद ये दूसरी बात क्या कहते हैं कि उस पार्टनर को जितना गया है 3 सालों के अंदर, तो पार्टनर कौन सी डेथ हुई है, सीता की। सीता का शेयर था 4/8, यानी कि 4/8 अगर हम बोले तो 1/2, तो 1/2 अगर हम इसको करेंगे, टू वन ज़ा टू जीरो, one lakh nine thousand and five hundred, ठीक है। ये हमारा आ गया, इसको हाफ करने पर। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं गाइस, इसका हमें 50% करना है, तो इसका 50% सीधा सीधा 2 से डिवाइड कर दो, टू फाइव ज़ा टेन, टू फोर ज़ा एट, 54,750 जाएगा। कैसे कराया गाइस ये मैंने देखो, उन्होंने पूरी एक बात बोली है, उन्होंने बोला 50% of the net profit credited to that partner's capital account during the last three year. तो मैंने लास्ट थ्री ईयर का पहले निकाला, मैंने यहाँ से शुरुआत करी है, ठीक है। लास्ट थ्री ईयर का प्रॉफिट निकाला और उस पार्टनर को कितना मिला था वो निकाला, फिर उसका 50% किया, तो 50% का मतलब है डिवाइडेड बाय टू, तो 54,750 आ गया। तो यानी कि गुडविल उस पर्सन की वैल्यू हो गई, बिजनेस की नहीं, उस पर्सन की वैल्यू करी है, ठीक है। Goodwill was to be her share of goodwill, तो उसका शेयर निकला, ये बिजनेस की गुडविल नहीं निकली, ठीक है। अब इसे कौन देगा, रीता एंड गीता देंगे। अब जब भी ऐसा केस होता है कि हमें सिर्फ रेशो गिवन होती है और एक पार्टनर रिटायर हो रहा होता है, तो यही इनका न्यू पीएसआर होता है, यही इनका गेनिंग रेशो होता है। तो यानी कि रीता एंड गीता किसको दे देंगे, सीता को दे देंगे, यानी कि सीता के कैपिटल अकाउंट में पैसा जाएगा, पूरा लिखना है, ठीक है। सीता's कैपिटल अकाउंट 54,750, और अगर आप इसको कट करोगे 4 से तो आपका आंसर आ जाएगा चार एकम, और इसको कट करके फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, फोर वन ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, समथिंग पॉइंट में आएगा तो आप राउंड ऑफ करके लिख सकते हो तो आ जाएगा, ठीक है। बहुत आसान क्वेश्चन है, बट लैंग्वेज को थोड़ा सा समझना हो जाएगा आराम से। और अगर कोई दिक्कत हो तो गाइस इंस्टाग्राम पर पिक्चर कर दो क्वेश्चन की, समझा दूंगी। Thank you.